हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले डिस्क्लेमर देना चाहूँगा। डिस्क्लेमर मतलब क्या है कि ये जो वीडियो है, ठीक है, इसको हम लोग लाइव रिकॉर्ड करने की कोशिश करेंगे। लाइव रिकॉर्ड मतलब रिएक्शन हम लोग चेक करने की कोशिश यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। कौन से रिएक्शन की यहाँ पे बात हो रही है? जैसा अभी अमेरिका में आप सभी लोगों को पता ही है, महंगाई का डेटा यहाँ पे सामने आ ही जाएगा एंड इसी से रिलेटेड मार्केट में कैसे हम लोग को हलचल होती हुई देखने को मिलेगी, ठीक है, तो उससे रिलेटेड थोड़ा सा एक रिएक्शन हम लोगों को मतलब रिकॉर्ड करने की कोशिश करेंगे। इतने सारे वीडियोस में बनाते ही रहता हूँ, हम लोग मार्केट को सीखने की कोशिश करते हैं, तो इसमें एक थोड़ा सा अलग-अलग एक्सपेरिमेंट हम लोग करके यहाँ पे देखते रहते हैं। तो कुछ एक दो नई चीज़ें भी जानने की मतलब, अ, मतलब एक नया एक्सपीरियंस हम लोग को यहाँ पे मिल जाता है, हम ऐसा भी यहाँ पे कह सकते हैं। एंड अभी कैसा था, ये कैलेंडर ख़त्म यहाँ पे हो रहा था, साल ख़त्म यहाँ पे हो रहा था, तो FOMC की भी जो बैठक रहती है वो भी फटाफट हम लोग को देखने को मिल जाती है। उसके बाद जो इसके बड़े-बड़े रिएक्शन भी जो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है, तो उसके लिए काफ़ी हम लोग को इंतज़ार करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को हम लोग थोड़ा सा लाइव कैप्चर करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले जैसे मैंने कहा कि डिस्क्लेमर इसीलिए देना चाहूँगा क्योंकि इसको हम लोग एकदम ताज़ा ताज़ा रिकॉर्ड करेंगे, बाद में सिचुएशन कंप्लीटली डिफरेंट हो सकती है, ठीक है। हम लोग एकदम चंद सेकंड में क्या मार्केट के ऊपर इसका रिएक्शन देखने को मिलेगा वो हम लोग थोड़ा सा देखने की आप कोशिश ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो जैसे मैंने अभी आप लोगों को कहा कि किस चीज़ का इंतजार हो रहा है, INFLATION का डेटा की। और INFLATION का डेटा मतलब कौन सा, हमारा तो इंडिया का INFLATION का डेटा सामने आ गया, कमाल का डेटा रहा। पिछला वीडियो तो आप लोगों ने देखा ही होगा, पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा यहाँ पे लगा है, ठीक है। बट यहाँ पे हम लोग इंतजार कर रहे हैं भाई अमेरिका का INFLATION का डेटा, क्योंकि इनका डेटा कैसे आता है ये सिर्फ हमारे लिए नहीं पूरे विश्व के मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। इनका डेटा ने अगर मूड ख़राब कर दिया तो फिर हमारा डेटा अच्छा आकर भी शायद से कल के दिन बाजार में मतलब इतना कुछ खास परफॉर्मेंस ना देखने को मिले। एंड अगर इनका डेटा अच्छा आ जाता है, हमारा डेटा तो ऑलरेडी अच्छा आ चुका है, तो ड्यूअल धमाका हो सकता है, मतलब इसकी पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो ये इफ बट की हम लोग बातें कर रहे हैं, बट कोई बात नहीं, अभी ज़्यादा समय यहाँ पे बचा नहीं है, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। कि कैसा डेटा निकल कर आता है उसको हम लोग यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो अभी तक डेटा आया नहीं है, ये मैं पुराना डेटा आपके सामने यहाँ पे रख रहा हूँ। तो पुराना डेटा क्या था, ये फोर्टीन नवंबर को आया था, ठीक है। सो 3.3 एक्सपेक्टेशन किया गया था लास्ट टाइम USA के CPI का डेटा की बात करें, और एक्चुअल में कितना आया, 3.2 आया था, मतलब काफ़ी अच्छा आया था, ठीक है। अभी बेस इनका बहुत ही ये हो चुका है, तो इसीलिए आप देख सकते हो पहले कैसे 7-8% रहता था INFLATION, फटाफट नीचे आता था, 6 5 4, सब लोग बोलते थे सर क्या मस्त है, 2 तो ऐसे ही आ जाएगा, अरे ऐसा नहीं, वो बेस बहुत ही ये था, इसी चीज़ के चलते वो फटाफट फटाफट नीचे आता था। अभी ऐसा नहीं, अभी बेस बहुत ही हम लोगों को नैरो देखने को यहाँ पे मिल जाता है, तो इस चीज़ के चलते जो डिफरेंस रहता है वो इतना ईजिली आता नहीं है, ठीक है। तो इस वक्त देखने वाली बात होगी कि डेटा कैसे निकल कर आता है करके। अभी ये डेटा के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, अनुमान भी लगाया जाता है कि अनुमान कैसा रहेगा करके, तो चलिए नीचे हम लोग चेक कर लेते हैं। देखिए 12 दिसंबर की अगर हम लोग बात करें तो क्या अनुमान लगाया जा चुका है, वही उसी के आसपास ही है अनुमान कि 3.1, आना चाहिए करके। अभी एक्चुअल कितना आएगा, अभी भी यहाँ पे टाइम है, चार पाँच मिनट तो यहाँ पे लग जाएगा। ऑब्वियसली मैं वीडियो अपलोड करूँगा तब तक तो आप लोगों को डेटा पता भी चल गया होगा, बट फिर भी हम लोग इससे करने की क्या कोशिश करेंगे, dow jones को फ्यूचर को देखेंगे कि कैसे वॉलेटिलिटी देखने को मिल जाती है नहीं, ठीक है। अभी ये इसमें अलग अलग ऑप्शंस रहते हैं, अगर अनुमान के मुताबिक ही आया तो फिर किस प्रकार की चाल चलेगी वो देखने वाली बात रहती है। जितना हरा कैंडल स्टिक बनता है उतना ही लाल बन जाता है यूजुअली। अगर अनुमान के हिसाब से अगर कम आ गया, जो कि एक मार्केट के लिए बहुत अच्छी बात रहेगी, तो फिर शायद से बड़ी कैंडल स्टिक ग्रीन कैंडल स्टिक बन सकती है, एंड वाइस वर्सा अगर खराब आया तो रेड भी बन सकती है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगी, तो उसी के ऊपर हम लोग का फोकस रहेगा। और जैसे मैंने कहा dow jones का जो फ्यूचर है इसको हम लोग चेक करेंगे अभी कितना चल रहा है, 72 पॉइंट्स, मतलब कोई खास नहीं, पॉइंट टू जीरो परसेंट एकदम न्यूट्रल ही है। वॉलेटिलिटी काफ़ी देखने को मिल चुकी है ये डेटा आने से पहले। अभी फिलहाल 100 पॉइंट की तेज़ी नज़र आ रही है, बट ठीक है, ये तेज़ी मंदी यहाँ पे चलती रहेगी। एंड अमेरिकन बाजार का जो फ्यूचर है हम लोग थोड़ा सा इसको कैंडल स्टिक के फॉर्म में भी यहाँ पे चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 5 मिनट का बार यहाँ पे मैंने ओपन करके रखा हुआ है, उस हिसाब से हम कह सकते हैं अभी डेटा यहाँ पे सामने आ जाएगा तो एक रिएक्शन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो उसके बाद आप सभी लोगों को पता है 8 बजे अमेरिकन बाजार भी यहाँ पे ओपन हो जाएगा। सो तब तक के लिए स्थिति यहाँ पे बदल जाती है। मतलब कैसे होता है कि ये 7 बजे डेटा आ जाता है, कौन सा, ये महंगाई वाला, ठीक है, तो dow jones का फ्यूचर में रिएक्शन रहता है एंड 8 बजे अमेरिकन बाजार खुलता है, ठीक है, तो एक घंटे का टाइम होता है, तो उसमें दुनिया इधर की उधर भी हो जाती है, ठीक है। तो इसलिए मैंने वीडियो की शुरुआत में डिस्क्लेमर दिया था, हम लोग एक जस्ट चेक करने की कोशिश करेंगे कि कैसा रहता है करके, थोड़ी ना हम इससे कोई पोजीशंस बनाते हैं, एक जानने की कोशिश करेंगे कि मार्केट में क्या-क्या चीज़ें होने के चांसेस रहते हैं करके, ठीक है। बाद में 8 बजे जैसे मार्केट ओपन होगा उसके बाद 8 9 10 जैसा चलेगा, तब तक पिक्चर क्लियर हो चुकी होगी कि किस प्रकार का बाजार का रुख इस डेटा के चलते हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अभी भी देखा गया तो 2 मिनट का टाइम यहाँ पे बाकी है, ठीक है, डेटा यहाँ पे आ जाएगा। जैसे आ जाएगा इमीडिएटली ये जो चार्ट पैटर्न है दोस्तों, इसमें हम लोग को बड़े बड़े हलचलें देखने को यूजुअली यहाँ पे मिल जाती है। वो डिपेंड करता है डेटा किस प्रकार से आता है, उस हिसाब से रिएक्शन देखने को मिल जाते हैं। एंड दोस्तों अगर नेक्स्ट हम लोग अगर बात करें, ठीक है, तो ये डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट क्यों रहने वाला है, क्योंकि जैसे आपको पता है FOMC की बैठक भी है भाई, उसका भी आउटकम हम लोग को देखने को मिलने वाला है। तो जो भी ये मीटिंग कंडक्ट यहाँ पे होगी, ये जो आज का डेटा ये रिलीज़ होने वाला है उसको भी टेबल पे रखा जाएगा कि क्या है करके और क्या नहीं है करके। एंड FOMC की भी अगर हम लोग बात करें, इनकी भी गाड़ी न्यूट्रल गियर पे चलते हुए देखने को मिले, लगातार रेट हाइक होते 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 मतलब पूरा मार्केट भी थक चुका है, अरे भाई बस कीजिए करके। तो अभी ये बस हो चुका है, न्यूट्रल गियर पे चल रहा है करके। सो ये वाला डेटा कैसे आएगा INFLATION का, उसी के ऊपर इनकी रणनीति डिसाइड होती है, ठीक है, ये अपने मन से थोड़ी ना डिसीजन लेते हैं। एंड इसी चीज़ के चलते पॉवेल जी की कॉमेंट्री भी कुछ हद तक लोग यहाँ पे प्रेडिक्ट करेंगे। इसलिए इस वक्त का जो dow jones जो आज के दिन 8 बजे जो खुलेगा यहाँ पे, वो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि इसमें सिर्फ डेटा नहीं रहेगा INFLATION का, उसमें ये भी प्रेडिक्शन डाला जाएगा कि पॉवेल जी की जो कमेंट्री रहेगी उसमें क्या हो सकता है करके, रेट हाइक से रिलेटेड या फिर रेट कट से रिलेटेड, ठीक है, कुछ भी अनुमान के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो ये सारा मतलब जो ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन का खेल है वो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो चलिए टाइम ऑलमोस्ट हम लोगों को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। अभी भी जैसे कि आपको पता है सात बजे के आसपास ये डेटा रिलीज यहाँ पे हो जाएगा। अभी भी यहाँ पे एक मिनट के आसपास टाइम देखने को यहाँ पे मिल रहा है। जैसे आ जाएगा कि ट्विटर के ऊपर भी हम लोग को डेटा यूजुअली देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड सबसे बेस्ट ऑप्शन कभी-कभी ये भी होता है कि आप इन कैंडल स्टिक्स चार्ट पैटर्न को भी अगर यहाँ पे ओपन करके रखोगे तो भी एक बड़े-बड़े मूवमेंट्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। इससे एक अनुमान लग जाता है कि चलो भाई डेटा आ गया है करके, ठीक है। तो अभी तो इंतज़ार ही यहाँ पे करना पड़ेगा, तब तक के लिए हम यहाँ पे कह सकते हैं। मैं थोड़ा सा वीडियो को पॉज कर लूँ। सो ठीक है दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि टाइम तो यहाँ पे हो चुका है। अभी कभी भी ये पेज अगर मैं रिफ्रेश यहाँ पे कर लूँ तो ये डेटा हमारे सामने आते हुए देखने को मिल जाएगा। अगर मैं नीचे भी चेक कर लूँ तो अभी भी आप देख सकते हैं एक्चुअल डेटा यहाँ पे पब्लिश यहाँ पे नहीं हुआ है, ठीक है। ज़्यादा नहीं, अभी हम कह सकते हैं ऑलमोस्ट एक मिनट के अंदर अंदर ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोगों के सामने आते हुए देखने को मिल जाएगी। चलो रिफ्रेश यहाँ पे कर ही लेता हूँ। तो चलिए यहाँ पे रिफ्रेश हो चुका है दोस्तों एंड डेटा भी सामने आ चुका है। सबसे पहले आ, हम लोग क्या चेक करेंगे, डेट चेक करेंगे। बारह दिसंबर आज की है। कितना एक्सपेक्ट था, three one, three point one, और एक्चुअल कितना आया है तो थ्री पॉइंट वन, मतलब जैसा माना था वैसा ही डेटा हम लोगों को INFLATION का देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अमेरिका की बात करें तो ये देखिए, वापस आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा three point one, three point one. So definitely हम यहाँ पे कह सकते हैं जितना मतलब फोरकास्ट किया गया था एक्चुअल डेटा भी उतना ही हम लोग को आते हुए देखने को मिल चुका है। अभी ये मज़ेदार बात रहेगी देखने वाली कि इसका रिएक्शन मार्केट के ऊपर कैसा निकल कर आएगा करके, वरना ये पिक्चर कैसा होता है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग टाइप का यहाँ पे होता है। इधर लास्ट टाइम देखिए कैसा था, थ्री पॉइंट थ्री था, ठीक है, तो थ्री पॉइंट टू आया था, मतलब क्या आया था, बहुत अच्छा आया था कि अनुमान से कम करके। और उसके पहले कैसे आया था, थ्री पॉइंट सिक्स आया था तो ये ज़्यादा आया था, थ्री पॉइंट सेवन तो ये ख़राब आया था। सो ये तो एकदम परफेक्ट हम लोगों को जितना चाहिए था उतना ही देखने को मिल रहा है। फिर भी अगर देखा गया दोस्तों तो इसको हम लोग अच्छा ही कहेंगे, थोड़ी ना इसको बुरा बोलेंगे करके। तो अभी देखिए ये तो मार्केट डिसाइड करेगा कि अच्छा है कि बुरा है करके, तो इसके लिए तो dow jones को तो अभी हम लोग को ओपन करना पड़ेगा। थोड़ा मैं इसको रिफ्रेश कर लूँ तो क्या नज़र आ रहा है। तो फिलहाल तो ऐसा लग रहा है कि एक जंप, अच्छी जंप नज़र यहाँ पे आ रही है। बहुत ही वॉलेटिलिटी रहती है दोस्तों, मैं अगेन कहना चाहूँगा, ऐसी कोई गारंटी नहीं कि अभी ज़बरदस्त भाग रहा है करके, हो सकता है दो सौ प्लस भी जाते हुए देखने को मिले और जब अमेरिकन बाजार ओपन हो जाए माइनस में भी जाए। ये बहुत बार हम लोगों ने इस चीज़ों को यहाँ पे विटनेस यहाँ पे किया है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे वीडियोस बनाता तो पोपट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, बट कोई बात नहीं, थोड़ा सा हम लोग इसको चेक करने की कोशिश यहाँ पे करते रहेंगे। देन अगर हम लोग बात करेंगे, ये देखिए एक अच्छा बड़ा ग्रीन कैंडल स्टिक बनते हुए देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हो। मतलब डेटा को तो यूजुअली तो बुरा यहाँ पे बोलना नहीं चाहिए, ठीक है। कोशिश तो यहाँ पे की जाएगी कि थोड़ा सा और इसको बूस्ट यहाँ पे किया जाए करके, क्योंकि अनुमान के हिसाब से ही डेटा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। थोड़ा सा और टाइम हम लोग यहाँ पे देना चाहेंगे। यूजुअली क्या होता है, कभी-कभी साढ़े सात बजने के करीब करीब हम लोग को और भी ज़्यादा रिएक्शन कभी-कभी देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो तब तक के लिए इंतज़ार भी यहाँ पे करना पड़ेगा, बट उससे पहले मैं वीडियो को क्लोज़ कर दूंगा, ठीक है। अपलोड भी तो यहाँ पे करना है। सो, अभी भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं चीज़ें यहाँ पे ठीक चल रही है। एक सौ पंद्रह पॉइंट की तेज़ी नज़र यहाँ पे आ रही है, ठीक है। देन अगर हम लोग इसमें नॉर्मल फ्यूचर की बात करें, इसको मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, तो अभी भी आप यहाँ पे देख सकते हैं एक अच्छा खासा जंप ही हमारे सामने फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, फिलहाल तो टाइम यहाँ पे चलता रहेगा।
और ये देखने वाली बात होगी कि बुल इसको क्या ऊपर लेकर जा सकते हैं कि नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है, ये देखिए ये वाला जो लेवल है वहाँ से ये बड़ी कैंडल स्टिक बनी है, अगर इस लेवल को तोड़ दिया तो फिर हम कह सकते हैं बेयर वाले हावी यहाँ पे हो सकते हैं करके। तो ये देखने वाली बात यहाँ पे फिलहाल तो बनती है। अभी भी देखा गया तो बुल का ही पकड़ा भारी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। 114 पॉइंट की तेज़ी, बहुत कोई मैसिव तेज़ी तो यहाँ पे नहीं है, बट ठीक है, अभी अभी जस्ट डेटा यहाँ पे रिलीज़ होते हुए देखने को मिला है। उस हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ठीक परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ठीक है दोस्तों, अभी आप देख सकते हो डेटा का काफ़ी टाइम यहाँ पे हो चुका है। तो 118 पॉइंट की तेज़ी फिलहाल तो यहाँ पे नज़र आती हुई देखने को मिल रही है, ठीक है। तो मतलब जो हम लोग मतलब जो होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था कि जितना एक्सपेक्ट किया गया था 3.1 इतना INFLATION आना चाहिए, तो उतना ही यहाँ पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, ठीक है। तो इस डेटा को प्रोबेबली तो बुरा तो मानना नहीं चाहिए। अभी मार्केट क्या मानता है इसको, ये देखने वाली बात होगी। बुल्स तो कोशिश कर रहे हैं मार्केट को ऊपर रखने की, तो क्या ये बैटल बुल के फेवर में यहाँ पे जाएगी या नहीं जाएगी, तो अभी ये आठ बजे देखने वाली बात यहाँ पे होगी। उसके पहले तो फ्यूचर्स में हम लोग को बहुत कुछ हलचलें होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ठीक है दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि ये थोड़ा सा लाइव रिकॉर्ड करने की कोशिश यहाँ पे की है, अभी अपलोड होते होते काफ़ी टाइम यहाँ पे हो जाएगा, स्थिति बदल जाएगी, ये माइट भी मतलब ऊपर भी जा सकता है या फिर माइनस में भी जा सकता है, बट चलिए कोई बात नहीं, जितना हो सके मैंने इसको लाइव कवर करने की कोशिश यहाँ पे की थी। सो वीडियो अच्छा लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।